आई दोस्तों आज हम आपको ले चलते हैं तमिल नाडू में उटी जो की एक हिली स्टेशन है उससे 19 किलोमेटर दूर एक पाइकरा नाम की जील में आपको शेर करवाते हैं और ये जील तमिल नाडू टूरिजम के दौरा मेनेज की जा रही है और यहां पर तमिल नाडू टूरिजम के द्वारा चलाया जा रहा है और यह है टेरिफ बोटाउस का मतलब आप चाहें तो इसमें बड़ी बोट ले सकते हैं 10 सिटर जो की 20 मिनिट और स्पीट बोट ले सकते हैं जो की 10 मिनिट के लिए और यह देखिए हमने टिकेट ले लिया है अपने बोट का और अ तोड़ा सा नजारे का अनंद लेते हुए अब नीचे जाएंगे यह नीचे जा रहे हैं बोट की तरफ और काफी सारी बोट है यहां पर और यह हमने अपना टिकेट दिखाया इनको एट सिटर बोट हमने की है और देख रहे हम कौन सी बोट ले इसमें से तो हमने ओपन बो देखने लाइक चीज है और हम आपको दो दो केमरे से इसलिए दिखा रहे हैं कि दो डिफरेंट एंगल से आप इसे देख सके और बहुत ही साफ क्लियर पानी है जील का और एक तम थंड़ा थंड़ा मोसम है और पानी देखिए कि इतना शानदर लग रहा है लाइट ग्रीन क्लर का पानी यहां पर दिखाए दे रहा है और देखिए क्या शानदर चारत्रप जील के चारत्रप बहुत लंबे-लंबे उच्छे पेड़ हुए हैं जो कि अलग ही इसको लुख दे रहे हैं और यह देखिए स्पीड बोट हमारे सामने से भागती भी निकल गई आपकि हम हमारे जो आसपा से निकल रही उनका नजारा और यह देखिए किनारे विल्कुल एक्तम लाल रंकी सेंड के हैं और उसके पाथ जश्ट गहर सारे पेड तो गजब का दिखता है और यहां पर कोई भी जोपड़ी यार किसी के मकान नहीं बने हुए तो इसलिए एक्तम नेच कि ठंडक और हमारी बोट जो चलती जा रही है तो वो थोड़ थोड़े छीटे भी हमारे उपर आ रहे हैं तो उससे और हमारे अंदर ठंडक का एसास बढ़ रहा है और कुछ बोटों से कॉम्टिशन करते हुए जल्दी पॉइंट तक पोचने की और यह देखिए बोट को दूर से नजारा दिख रहा है यह बोट हाउस है जो हमारा और यह चाहत्रप का नजारा यह बोट हाउस के तरफ हम जा रहे हैं और हमारी यह सेर सपाटा खतम हुआ भी समिटका और यह बोट हाउस के पास बापिस आ गए हम और यह देखिए आराम से हम बोट हाउस के पा और इसके साथ ये वीडियो समापत होता है और हम उटी की कुछ और जगा गूमेंगे अगले वीडियो में आपको आपको सामनान को लेके आएंगे फिलाल ये पाइकरा लेक उटी का वीडियो इतना है धन्यवाद देखने के लिए